So good morning everyone, I welcome you all to Saurabh Pandey UPSC YouTube channel के अंदर। तो यहाँ पे हम लोग ट्वेंटी थर्ड और ट्वेंटी सेकेंड ऑफ सितंबर का the hindu analysis है। अगर आप सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हो तो इस लेवल का कंटेम्प्रेरी एस्पेक्ट या जो the Hindu session है वो आपको देखना है। और पहले के सेशंस हैं, जो लोग नए हैं you can see कि कितने सारे जो टॉपिक्स हैं जो हमने डिस्कस किया है और काफ़ी सारे क्वेश्चंस जो है वो मेंस में आए हैं इस बार, और मैं सबके स्क्रीनशॉट आपको शो करूँगा। काफ़ी सारे क्वेश्चन का मतलब काफ़ी सारे क्वेश्चन इस बार एथिक्स में भी दो तीन क्वेश्चंस हैं जो कि आए हुए हैं, जो हम लोगों ने डिस्कस किया, जैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एंड एथिक्स ये डिस्कस किया है, एनवायरमेंटल एथिक्स पे डिस्कशन पहले हो चुका है। तो ये Session है पूरा, इसमें माइंड मैप्स भी आपको रहेंगे, माइंड मैप्स भी दे रहा हूँ, टू the point content होगा और ये पूरे टॉपिक्स हैं, लाइक क्योंकि संडे का Session भी आज ही कवर होता है, तो ट्वेंटी थर्ड है ट्वेंटी सेकेंड का। तो देखो पहला टॉपिक है जो क्वाड की ग्रुप सबमिट हुई, इसका आउटकम क्या है, आईआर का महत्वपूर्ण टॉपिक है। एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस की बात करेंगे तो साइंस टेक का टॉपिक है। बटरफ्लाई इफेक्ट क्या होता है, ये साइंस और अलग टॉपिक है। नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटजी की बात करें तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है इंटरनल सिक्योरिटी के कंटेक्स्ट, जीएस पेपर थ्री। श्रीलंका का इलेक्शन की बात करें तो ये भी बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है, because यहाँ पे if you see तो पॉलिटी है जिसमें हम कॉन्स्टिट्यूशन का कंपैरिजन करते हैं, जैसे इस बार यूएस इलेक्शन के ऊपर आया था। जीडीपी इकोनॉमी का टॉपिक है, this is linked with economy. Venezuela presidential election IR का टॉपिक है, बहुत सारे टॉपिक्स हैं। Judicial constitution of India and its instrumentality polity का टॉपिक है। पेजर वर्किंग कैसा है, ये साइंस टेक का टॉपिक है। इंडिया ट्रेड डेफिसिट सिचुएशन की बात करें, इकोनॉमी का टॉपिक है। निपा वायरस साइंस टेक का टॉपिक है। Lava from hot spot and earth earth's mantle geography का टॉपिक है। और जेनेटिक मैकेनिज्म और transgenerational phenotypic plasticity in plants science का टॉपिक है। Irrational use of antibiotic and its effects on host cell science का टॉपिक है। तो ये सारे टॉपिक्स हैं आज के जो हम लोग डिस्कस करेंगे और आप देख सकते हो। और मैं ये भी कहूँगा आप अगर नए हैं तो जस्ट गो थ्रू पूरे यू यूट्यूब में you can go and check और compare the content, but this is for UPSC only. और जो अगर आप किसी स्टेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, मतलब स्टेट पीसीएस की बात करें तो अगर आप उसकी तैयारी कर रहे हो then also this is of a great help. तो स्टार्ट करते हैं। सो, यहाँ पे what impact antimicrobial resistance will have on health infrastructure, health infrastructure पे क्या इंपैक्ट होगा, ये बहुत महत्वपूर्ण एक टॉपिक आपके लिए फ्रेम होता है। uh, मतलब क्वेश्चन है जो आपको लिखना है। कोई क्वेरीज नंबर आप मुझे मैसेज कर सकते हैं या अपना answer Saurabh Pandey UPSC Telegram channel पे भेज कर सकते हैं। ऐसे का कोर्स आपका चल रहा है जिसमें टोटल फिफ्टी एसे है, मॉडल एसे है, वीडियो लेक्चर है और इवेल्युएशन है। टोटल फिफ्टी एसे। सेकेंड एसे अपलोड कर दिया है और आप जो है उस पर अपना अपलोड कर सकते हैं, इवेल्युएशन आपका हो जाएगा, मॉडल ऐसे आपको मिल जाएगा। Saurabh Pandey C S C app आप लोग डाउनलोड करें, वहाँ पे आप कोर्सेज देख सकते हैं। बाकी ये सारे कोर्सेस है, जैसे बुक सीरीज़ है, current affairs, एग्रीकल्चर ऑप्शनल है, मास्टरिंग ऐसे कोर्स है, cyber security कोर्स है, PRELIMS TEST SERIES कोर्स है। तो ये सब जानकारी मैं आपको लास्ट में दे दूंगा। ज्वाइन करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भी दे रखा है Saurabh Pandey C S C app के अंदर, गूगल प्ले स्टोर से आप कर सकते हैं या Saurabh Pandey U P S C dot com website में ऑल कोर्सेज पे क्लिक करना या फिर इस नंबर पे आप मैसेज कर सकते हैं। तो पहला टॉपिक देखते हैं, that is अगर आज के पेपर अगर आप देखोगे तो वहाँ पे फ्रंट पेज पे है leaders of Quad group summit और उसका जो आउटकम है, क्या क्या मेजर आउटकम है, थोड़ा बे, बेसिक जो क्वाड है उसके ऊपर भी will discuss about it also, Quad के ऊपर भी विल डिस्कस। तो यहाँ देखो की आउटकम क्या है, पहले डिसाइड किया कि कोस्ट गार्ड एक्सरसाइज करेंगे, समुद्री लेवल पे कोऑपरेशन बढ़ाएंगे। अगर आप देखोगे तो जो क्वाड ग्रुपिंग है तो इसमें एक जो महत्वपूर्ण एस्पेक्ट है वो क्या है, that is Indo Pacific region के कंटेक्स्ट में क्वाड का गठन किया गया था, जिसमें आपका इंडियन ओशियन रीजन है और साथ में जो सेंट्रल पैसिफिक ओशियन का रीजन है वहाँ तक। तो एक तरफ इंडियन ओशन रीजन है और साथ में कि वी कैन से जो जो आपका सेंट्रल पैसिफिक ओशन तक का रीजन है, तो वहाँ पे मैरीटाइम सिक्योरिटी को इंश्योर करने का भी एक बहुत महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव आपका क्वाड की ग्रुपिंग का है। सो कोस्ट गार्ड एक्सरसाइज की if you talk about the coast guard exercise, तो यहाँ पे मैरीटाइम कोऑपरेशन, उसके बाद दूसरी लाइक इसके अगर आउटकम की बात करें, फिर इसका देखोगे लॉजिस्टिक नेटवर्क भी डेवलप करना। लॉजिस्टिक का मतलब जैसे चीज़ों को यहाँ से वहाँ पहुँचाना, जैसे जैसे डिज़ास्टर रिस्पॉन्स कोई होता तो एयर लिफ्ट कैपेबिलिटी बढ़ाना, समुद्री लेवल पे सर्विलियंस रखना इंडो पैसिफिक के रीजन में। हेल्थ इनिशिएटिव्स भी यहाँ पे लिए गए हैं, जैसे cancer moonshot targeting cervical cancer को फोकस किया गया है, और फिर स्क्रीनिंग प्रोग्राम, मतलब जो उसके अलावा जो वैक्सीन डेवलप करना और उसका सप्लाई इंक्रीज़ करना। तो ये आउटकम है क्वाड ग्रुप समिट की अगर बात किया जाए। उसके बाद कुछ एग्रेशंस को कंडेम भी किया गया है ईस्ट और साउथ चाइना सी के अंदर जो है, इवन वॉर जो यूक्रेन के अंदर उस कंसर्न को भी जो है रेज आपका किया गया है। एंड कोस्ट गार्ड का प्रेजेंस इन कंटेस्टेड वाटर, देखो समुद्री इलाके में चाइना भी अपने प्रेजेंस को बहुत तेज़ी से बढ़ाने की कोशिश कर रहा है, उसको कैसे काउंटर किया जाए ये भी सामने जो है पॉइंट्स आपके रखे गए हैं। फिर उसके बाद फ्यूचर इनिशिएटिव की बात करें तो यहाँ पे Quad at sea ship observation mission 2025 के लिए है, मैरीटाइम सिक्योरिटी को इन्हांस करने के लिए। देखो मैरीटाइम सिक्योरिटी पे इस बार भी मेंस में भी प्रश्न था, उसे बहुत फोकस भी किया गया। तो plan for 2025 to enhance maritime security, मतलब Quad at ship sea sea ship observation mission, मतलब समुद्र में शिप को ऑब्जर्व करना, तो मैरीटाइम सेफ्टी सिक्योरिटी के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। उसके बाद maritime initiative for training in Indo Pacific Maitri, जो मैरीटाइम इनिशिएटिव जहाँ पे ट्रेनिंग प्रोवाइड करना इंडो पैसिफिक रीजन में। फिर Quad partner, training Quad partners हैं, समुद्र के अंदर लॉ इन्फोर्समेंट कैसे किया जा सकता है, रूल रेगुलेशंस को कैसे इंप्लीमेंट किया जा सकता है। मैरीटाइम लीगल डायलॉग की बात अगर की गई है, फ्यूचर इनिशिएटिव्स हैं, जैसे अगर कोई संस्था है वहाँ पे केस चल रहा है तो वो लीगल सपोर्ट प्रोवाइड करना। और ये सब का फोकस क्या है कि चीज़ें जो समुद्र में हों वो as per the rules regulations के कंटेक्स्ट में होना चाहिए, ये महत्वपूर्ण है। जो रूल्स रेगुलेशंस हैं उसके कंटेक्स्ट में जो है वो आपका होना चाहिए। तो ये सब चीज़ें जो है आपकी इसमें हाईलाइट की गई। तो कंसर्न इसमें कुछ रेस किए गए हैं, जैसे चाइना टेंशन विथ चाइना ये कहा गया है। उसके बाद आ, कई सारे जैसा अभी मैरीटाइम जैसे फिलीपीन का रीजन है, साउथ चाइना सी रीजन है, वहाँ पे चाइना पहुँच रहा है और जो रीजन है फिलीपींस के उसके क्लोज आके उसको थोड़ा सा डराने का प्रयास कर रहा है। तो ये कंसर्न जो है वो आपके रेस किए गए हैं, ठीक है। तो जो नए हैं तो लेट मी टेल यू कि आपका पूरा रिवीजन तुरंत आप माइंड में माइंड मैप के माध्यम से भी कर सकते हैं। क्वाड के बारे में ब्रीफ में देखें तो क्वाड्रिलेटरल सिक्योरिटी डायलॉग यहाँ पे कौन कौन से देश हैं, तो एक तरफ आपका यूएस है, इंडिया है, जापान है और ऑस्ट्रेलिया है। तो क्वाड्रिलेटरल सिक्योरिटी डायलॉग है किसके किसके बीच, यूएस, इंडिया, जापान और ऑस्ट्रेलिया के बीच में। एंड यहाँ पे ख़ास तौर से जो इंडो पैसिफिक जिसमें आपका इंडियन ओशन रीजन आता है और साथ में आपका सेंट्रल पैसिफिक ओशन तक का जो रीजन आता है, वहाँ पे किस तरीके से रीजनल सिक्योरिटी सिक्योरिटी को प्रमोट करना, ये देखना कि चीज़ें आसानी से हों, प्रॉपर ट्रेड हो, ये सब पर फोकस आपका किया गया है। फिर उसके बाद ये 2007 में प्रपोज किया गया था, 2017 में इसको मतलब प्रॉपर तरीके से लेकर आया गया। मेंबर इसके यूएस हैं, इंडिया, जापान और ऑस्ट्रेलिया है। फोकस एरिया इसका क्या क्या है, मैरीटाइम सिक्योरिटी, समुद्री सुरक्षा है, टेररिज्म को काउंटर करना, क्लाइमेट चेंज और टेक्नोलॉजी के लेवल पे भी आपस में कोऑपरेट करना। अभी हाल में ही मीटिंग हुई है जैसे डेलावेयर यूएस के अंदर, और बाइडन जो है क्योंकि उनका आखिरी टर्म, आप ये मानो कि नेक्स्ट प्रेसिडेंट तो कोई और ही होगा, ये नहीं होंगे, तो उनका एक फेयरवेल टाइप समिट भी जो है ये रखा गया। नेक्स्ट देखते हैं that is anti microbial resistance and Staphylococcus aureus. ये एक टॉपिक है। देखो ये टॉपिक साइंस टेक के अंदर है और साइंस वाला पेज देखोगे वहाँ पे ये न्यूज़ आपको देखने को मिलेगी। सो, देखो एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस शब्द की जब बात करते हैं तो क्या होता है, एंटीबायोटिक्स की जो दवाई हैं अगर आप उसको बहुत ज़्यादा यूज़, मिसयूज़, ओवर यूज़ करते हैं तो धीरे धीरे जो बैक्टीरिया है है वो इसके प्रति रेजिस्टेंस डेवलप कर लेता है, तो उसे हम बोलते हैं एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस। मतलब अगर आप दवा खाते भी हो तो वो आपके शरीर के अंदर एंटर नहीं, मतलब शरीर में एंटर करके वो जो बैक्टीरिया है, इन्फेक्शन है, उनको नहीं दूर कर सकती। क्यों? क्योंकि जो कॉजिंग डिजीज़ कॉजिंग ऑर्गेनिज्म है उसके अंदर रेजिस्टेंस डेवलप हो गया तो उसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। इससे आप खुद सोचो कि जितनी भी दवाएँ बनाई, आपको नई दवाएँ बनानी पड़ेगी, कितनी ज़्यादा रिसर्च डेवलपमेंट करना पड़ेगा, आप पूरा का पूरा जो हेल्थ से रिलेटेड चीज़ें वो अफेक्ट आपकी होंगी। और ये स्टेफिलोकोकस ऑरियस की अगर बात करें तो ये काफ़ी रिस्पॉन्सिबल है, एंटीमाइक्रोबियल रेजिस्टेंस जो है इसमें काफ़ी देखने को मिल रहा है। जैसे इसमें मेथिसिलिन रेजिस्टेंट स्टेफिलोकोकस ऑरियस, तो ये मतलब मेथिसिलिन एक दवा है, उसके प्रति जो है ये जो बैक्टीरिया इसके अंदर रेजिस्टेंस डेवलप हो रहा है। अब इसके खिलाफ एक ट्रीटमेंट होता है जिसे हम वैनकोमाइसिन भी कहते हैं, जो कि इस्तेमाल किया जाता है वैनकोमाइसिन का, जो कि ये मेथिसिलिन रेजिस्टेंट स्ट्रेप्टोकोकस जो ऑरियस बैक्टीरिया, इसके खिलाफ एक ट्रीटमेंट है जिसको हम वैनकोमाइसिन बोलते हैं। अब इसमें इसके प्रति भी रेजिस्टेंस धीरे धीरे डेवलप हो रहा है, तो ये मैटर ऑफ कंसर्न, मतलब पहली चीज़ रेजिस्टेंट डेवलप हुआ, फिर उसके बाद आप उसको भी ट्रीट करने के लिए कुछ कदम उठा रहे हो, उसके प्रति भी रेजिस्टेंट डेवलप होता जा रहा। तो आपको याद रखना वैनकोमाइसिन क्या है, ये प्राइमरी ट्रीटमेंट है जिसके तहत मेथिसिलिन रेजिस्टेंट स्टेफिलोकोकस जो ऑरियस है इसके प्रति जो है आपका रेजिस्टेंस, मतलब ये जो मेथिलिन रेजिस्टेंट स्टेफिलोकोकस ऑरियस है तो इसके ट्रीटमेंट के लिए वैनकोमाइसिन का इस्तेमाल आपका किया जाता है। अब देखो सिंपल सी बात है कि अगर ये बैक्टीरिया इसके ट्रीटमेंट के प्रति भी अपना रेजिस्टेंस डेवलप कर लेगा तो फ्यूचर में एक बहुत ही मैटर ऑफ कंसर्न है। फिर आपको बहुत अधिक फिर से दोबारा से इसके प्रति जो ट्रीटमेंट है वो डेवलप करना पड़ेगा, अदरवाइज़ फिर इसके क्योंकि फिर अगर अगर नहीं करेंगे तो रिसर्च डेवलपमेंट फिर हम अगर नहीं करेंगे तो फिर ये जो बैक्टीरिया है ये बीमारी और तेज़ी से फैलाएगा। फिर इसमें ये भी कहा गया है कि लाइक जैसे कई यूनिवर्सिटीज़ हैं वहाँ पे लगातार इस पर चल भी रहा है एंड फ्यूचर में कहा गया है कि ये फ्यूचर में vancomycin as a treatment option होगा कि नहीं है, इस पर काफ़ी अधिक आपका जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट है वो आपका हो रहा है। तो फिर आपको इसमें देखना है कि एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस होता क्या है और at the same point of time vancomycin recently news में, तो ये क्या है। तो ये सारे टॉपिक्स मैं आपको बता देता हूँ। साइंस का पेज है, वहाँ पर ये टॉपिक आज पब्लिश हुआ है। देखो the hindu newspaper से ट्वेंटी ट्वेंटी फोर के मेन्स में बहुत सारे प्रश्न हैं, सबके स्क्रीनशॉट शेयर जो है शेयर कर मैं आपको करूँगा। ऐसे का जो टॉपिक है उसका मैंने पूरा सोल्यूशन ऑलरेडी शेयर किया था। अभी मैं जीएस पेपर वन, जीएस पेपर टू और जीएस पेपर थ्री का सॉल्यूशन प्रिपेयर कर रहा हूँ और वो पीडीएफ पहले आपसे शेयर करूँगा, फिर डिटेल में हम लोग डिस्कशन करेंगे और फिर मैं आपको अपना परफॉर्मेंस भी दिखाऊंगा कि किस तरीके से जो सेशंस हम लोगों ने डिस्कस किए हैं, UPSC का current affairs जो हमने डिस्कस किया है सेशन के अंदर, क्योंकि देखो ये टॉपिक्स UPSC के लेवल के हैं, ये कोई वन लाइनर टाइप नहीं है किसी दूसरे जो एग्जाम में पूछे जाते हैं, क्योंकि हर एग्जाम की अपनी एक नीड होती है। यहाँ पे भी आपको उस लेवल की तैयारी करनी पड़ेगी और अगर किसी ने की है और स्टैटिक को साथ में लेकर चलें तो बहुत अच्छा और हाई स्कोर जो है वो कर सकते थे जीएस पेपर टू थ्री। इवन इस बार अगर आप जीएस पेपर फोर देखोगे तो वहाँ भी दो तीन प्रश्न आपके बड़े प्रश्न हैं जो थ्योरी पार्ट में आए हैं, जो कि कंटेम्प्रेरी एस्पेक्ट से लिंक्ड है। जैसे मैंने आपको बताया था एआई और इथिक्स पर बहुत चर्चा की थी, एनवायरनमेंट इथिक्स पे कई चर्चा हमने कर रखी थी, तो वो हैं जिनको हम अच्छा उसमें कर सकते हैं अगर आपने डिस्कशन जो है कर रखा है। नेक्स्ट देखते हैं topic butterfly effect, understanding the chaos theory. तो ये क्या है, बटरफ्लाई इफेक्ट है। This is also a very important aspect कि जैसे बटरफ्लाई इफेक्ट की बात करते हैं, ये कंसेप्ट है। जैसे बटरफ्लाई इफेक्ट का मतलब क्या था, what do you mean by this concept, what that we call it as butterfly effect, what do you mean by this concept that we call it as butterfly effect. तो यहाँ पे जो बटरफ्लाई इफेक्ट की अगर बात करें, यहाँ पे small changes in initial condition, अगर इनिशियली कोई स्मॉल चेंजेस किए जाते हैं तो इससे क्या होगा, we can say that can lead to vastly different outcomes. कहा किया क्या गया कि अगर जैसे सपोज करो यहाँ पे जो कंसेप्ट की बात करें, जहाँ पे अगर वेयर ए स्मॉल चेंज, अगर इनिशियल कंडीशन में कुछ स्मॉल चेंजेस किए जाते हैं तो इसकी वजह से आपको वास्टली डिफरेंट आउटकम आपको मिल सकता है। और ये टर्म आपको हाईलाइट किया गया था मैथमेटिशियन एडवर्ड लॉरेंज जो है उनके द्वारा आपका हाईलाइट किया गया था। अब यहाँ पे कहा गया एक कंसेप्ट है दैट इज डिटर्मिनिस्टिक केओस। यहाँ पे क्या है कि certain systems are sensitive to initial conditions. कहा क्या गया कि कुछ ऐसे सिस्टम्स होते हैं, वो सिस्टम्स क्या हैं, they are basically they are very sensitive. ये सिस्टम्स क्या हैं, these systems are sensitive to initial conditions के प्रति वो जो है सर्टन सिस्टम्स जो हैं वो आपके सेंसिटिव होते हैं, मतलब इनिशियली क्या कदम उठाओगे उस पर काफ़ी निर्भर करता है। फिर आपका लॉरेंज वर्क, लॉरेंज जो वर्क है इस पर मतलब लॉरेंज जो है उनके द्वारा कदम उठाया गया और इस सिस्टम का, इस थॉट का जो यूज़ वेदर प्रिडिक्शन के अंदर किया गया। यहीं से एक टर्म और आता है जिसे हम क्वांटम क्योस बोलते हैं, जिसमें जो chaotic behaviour in the quantum system. Chaotic behaviour, देखो क्योटिक का मतलब क्या होता है, एक चीज़ होता है ऑर्डर्ड में कोई चीज़ होना। अब जैसे मान लो कहा गया जैसे वेदर है, तो अब इनिशियली कोई चेंज हुआ और फिर आउटकम क्या होगा हमको नहीं पता है, तो यहाँ पे ये इनिशियल चीज़ों को ऑब्जर्व अगर हम करेंगे तो बेटर प्रिडिक्शन कर पाएंगे। क्वांटम टेक्नोलॉजी में जहाँ पे हम क्वांटम मैकेनिक्स यूज़ करते हैं, क्वांटम मैकेनिक्स का मतलब जो एटम है उसके सब एटॉमिक लेवल पे बहुत सारे जो प्रॉपर्टीज़ है उसका इस्तेमाल किया जाता है क्वांटम कंप्यूटर्स और ये सब बनाने के लिए, है ना, जो कि बेस्ड होते हैं क्वांटम मैकेनिक्स के कंटेक्स्ट में। तो यहाँ पे क्या है कि जो पॉइंट हमें समझना है कि जो क्वांटम क्योस क्या है कि ये क्योटिक जो बिहेवियर है, like it examines the chaotic behaviour. Chaotic मतलब जो ऑर्डर्ड ना हो, ऑर्डर्ड का मतलब जैसे अगर आप ए के ए इनपुट है तो आपको पता है बी आएगा, ए इनपुट है तो बी आएगा, बी इनपुट है तो सी आएगा, तो ये ऑर्डर्ड हो गया। क्योटिक आएगा, ए इनपुट है तो क्या आएगा पता नहीं। तो ये ये जो एस्पेक्ट है इसे हम कहते हैं लाइक ये जो एक स्मॉल चेंजेस इनिशियल फेज में will lead to different outcome, इसे हम बटरफ्लाई इफेक्ट भी कहते हैं। जिसे बटरफ्लाई में कहा जाता है कि butterfly like how butterfly flapping its wing, जैसे बटरफ्लाई अपने ऐसे जो विंग्स है उसको ऐसा हिलाती है in one part of the world, क्या है ना। तो यहाँ पे कहा गया कि जैसे उसका जो आउटकम है लाइक आसपास के जो उसमें इम्पैक्ट है वो डिफरेंट सेट ऑफ इम्पैक्ट होता है। तो यहाँ पे कहा गया कि जैसे butterfly, how a butterfly flapping its wing in one part of the world can set off a tornado in another, demonstrating the interconnectedness of the system. मतलब अगर जैसे बटरफ्लाई ऐसे ऐसे कर रही है तो मतलब एक बार बटरफ्लाई जो है वी कैन से कि uh, ऐसा ऐसा अपना जो है ऐसा हिला रही है, अब उसका इम्पैक्ट क्या पड़ेगा, है ना। और जैसे जैसे कोई भी चीज़, जैसे फॉर एग्जांपल अगर इधर कुछ चेंजेस होते हैं तो इधर भी कोई चेंजेस अपने होने लग जाएंगे, मतलब क्यों? क्योंकि चीज़ें आपकी कनेक्टेड है। तो कहा क्या गया, बटरफ्लाई इफेक्ट क्या कहता है कि जैसे जनरली कि एक जगह कोई एटमॉस्फेरिक लेवल पे चेंजेस होंगे तो दूसरी जगह भी आ, कुछ चेंजेस वो कॉज कर सकता है, लाइक है ना, one part of the world can set off tornado in another, मतलब एक जगह कुछ डेवलपमेंट होगा तो कोई वेदरिक कंडीशंस जो हैं या जो क्लाइमेटिक कंडीशंस वो दूसरी जगह भी डेवलप आपका हो सकता है। सो, ये जो कंप्यूटर है, use of computer in weather prediction के लिए इस्तेमाल करना, एडवर्ड लॉरेंज जो है इन्होंने आपका हाईलाइट भी किया है। फिर उसके बाद और भी हैं, उन्होंने भी इस क्योटिक सिस्टम को अंडरस्टैंड करने में कंट्रीब्यूट किया। तो ये नहीं, बट आपको बस ये ध्यान में रखना है कि बटरफ्लाई इफेक्ट रिसेंटली न्यूज़ में है, ये किससे रिलेटेड है, किसके लिए यूज़फुल है, तो बस इतना याद रखना है कि जनरली वेदर प्रिडिक्शन के कंटेक्स्ट में ये बहुत ही यूज़फुल माना जाता है। नेक्स्ट देखते हैं मैपिंग का माउंट पेंटेली। माउंट पेंटेली ये लोकेटेड है नॉर्दर्न एथेंस ग्रीस के अंदर है। देखोगे तो साइंस वाले पेज में ही लेफ्ट साइड में है ये। Known for its marble natural beauty, और ये वाइल्ड फायर से अभी अफेक्ट हुआ था, तो ये आप एग्जांपल कोट कर सकते हो। एडिटोरियल में एक टॉपिक है that is national security strategy, तो ये थोड़ा सा देखते हैं क्यों हमें लाइक नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटजी की ज़रूरत है। मतलब ये मानो कि हमें एक देश की सुरक्षा के लिए हमें एक नीति की ज़रूरत है, एक स्ट्रेटजी की जो है ज़रूरत है। तो कई सारे हैं, जैसे अभी कंटेक्स्ट में देखोगे तो नेबरहुड में कई डेवलपमेंट होगा, श्रीलंका में अलग चल रहा, मालदीव्स में अलग, बांग्लादेश में अलग, तो ये नेबरहुड चीज़ों को कंसिडर करना। कई ओल्ड एनिमीज़, पाकिस्तान हो गया, चाइना हो गया, नए अलायंस आपके बन रहे हैं, फिर उसके बाद हम ट्रिलियन इकोनॉमी भी बन रहे हैं। तो ये कंटेक्स्ट में हमें एक सिक्योरिटी स्ट्रेटजी डेवलप करनी है। तो पॉइंट क्या समझना है, आप नेबरहुड वाला पॉइंट देख सकते हो, ओल्ड एनिमी न्यू अलायंस की बात कर सकते हो, हम ट्रिलियन इकोनॉमी, हम बड़ी इकोनॉमी बनना, three four trillion five trillion economy बनना चाहते हैं, तो उसमें भी हमें सुरक्षा को ध्यान में रखना पड़ेगा। ग्लोबल लेवल पे देखो, यूक्रेन में युद्ध है, गाज़ा में है, और इन सब चीज़ों का जो युद्ध जैसी स्थिति, ये जो ग्लोबल ग्रोथ है उसको अफेक्ट करेंगी। उसके बाद आप कह सकते हो रिसोर्स की प्रायोरिटी, तो ministry involve, health, defence etcetera, बहुत सारे डिफरेंट, क्योंकि देखो जैसे बहुत सारे चैलेंजेस आ रहे हैं, वॉर की स्थिति है उसके की वजह से जो ग्रोथ है that is also going to affected. फिर उसके बाद कई मिनिस्ट्री इन्वॉल्व अलग अलग अपना स्टेप्स ले रहे हैं। तो अगर एक सिंगल स्ट्रेटजी हमारे पास नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटजी होगी, उस कंटेक्स्ट में हम काम करेंगे, अपने रिसोर्सेज का बेटर इस्तेमाल जो है वो आ, कर पाएंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पे ये भी कहा गया है कि जैसे अलग अलग जैसे देश हैं उनके लिए अलग मीनिंग हो गया। हमारे देश के अंदर सपोज करो कि कुछ कदम उठाए जा रहे हैं, अगर हमारे पास नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटजी है तो सब उसी डायरेक्शन में एक कोहेरेंट वे में स्टेप जो है लेंगे। जैसे मान लो यूनाइटेड स्टेट का एग्जांपल दिया जहाँ पे union of value and interest, leadership, maintaining leadership, budgeting, Congress involvement, UK के अंदर integrated review of global role, France के अंदर न्यूक्लियर डेटरेंट, यूरोपियन लीडरशिप। तो देखो हर जगह पे कुछ ना कुछ एक नेशनल सिक्योरिटी को ध्यान में रखते हुए कदम उठाए गए। यूएस के अंदर लीडरशिप को मेंटेन करना, उसके बाद कांग्रेस का इन्वॉल्वमेंट, मतलब वहाँ का जो पार्लियामेंट है उसका इन्वॉल्वमेंट होना, वैल्यूज़ और इंटरेस्ट को ध्यान में रखना, यूके के अंदर एक ग्लोबल रोल में उसको रिव्यू करना, फ्रांस के अंदर न्यूक्लियर डेटरेंट न्यूक्लियर डेटरेंट पर ध्यान देना, यूरोपियन लीडरशिप को कैसे लेकर जा सकते हैं, या जो न्यूक्लियर वेपन है उसे किस किस तरीके से डेटरेंस के रूप में इस्तेमाल अगर हो रहा है तो उसको कैसे काउंटर करना। तो हर जगह पर जो नेशनल सिक्योरिटी उसके कुछ जो पॉइंट्स हैं वो हाईलाइटेड है, इसलिए हमें भी इस पर फोकस जो है करना पड़ेगा। तो हमें भी देखना पड़ेगा कि अलग अलग एस्पेक्ट, चाहे डिफेंस है, फाइनेंस है, इन्वेस्टमेंट है, क्लाइमेट चेंज है, इन सब चीज़ों को हमें ध्यान लेके और अपनी एक नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटजी को डेवलप करना पड़ेगा। फिर हमें जो थ्रेट असेसमेंट देखना पड़ेगा, फिर ये भी देखना पड़ेगा कि जो भी हम स्ट्रेटजी करते हैं उसकी कॉन्फिडेंशियलिटी, ऐसा नहीं कि हर चीज़ हर सबको पता है। फिर उसके बाद हमें क्लियर स्टेटमेंट होना चाहिए कि देखो हमारा ये ऑब्जेक्टिव है और ऐसे हम कदम जो है वो उठाना चाहते हैं, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ें ये आप रिवाइज कर सकते हो माइंड मैप के माध्यम से। फिर देखो और एक चीज़ें जो डेवलप हो रही हैं वो क्या है कि विश्व में अलायंस डेवलप हो रहा है, मतलब अब हम यूनिपोलर नहीं है या बाईपोलर नहीं है, मतलब यूनिपोलर मतलब एक ही पोल्स ऑफ पावर है, बाईपोलर का मतलब more than one poles of power है, मल्टीपोलर का मतलब बहुत सारे देश साथ में आके और मल्टीपोलैरिटी की तरफ जा रहे हैं, मतलब अलग अलग देश हैं वो अलग अलग जगह पे पावरफुल, मान लो साउथ अमेरिका में अलग है, एशिया में अलग है, तो डिफरेंट पोल्स ऑफ पावर जो है वो प्रेजेंट आपके, तो मल्टीपोलैरिटी की तरफ भी हम जा रहे हैं। फिर मल्टी अलाइनमेंट है, मतलब अलग अलग देशों से हमारा अलाइनमेंट है, अलायंस जो है हम डेवलप कर रहे हैं। अब इसमें कुछ चीज़ें कंसिडरेशन है, जैसे हम अपना जो आर्थिक स्ट्रेंथ क्या है ये भी बहुत मैटर करता है। अगर आप इकोनॉमिकली इंडिपेंडेंट है तो बहुत सारी सोवरेंटी आप मेंटेन कर सकते हैं। जैसे अगर आपको कोई मतलब पाकिस्तान है, पाकिस्तान अगर पैसा लेने जाएगा तो फिर वो कहेंगे कि हमें ये ये करो, तो उसकी सोवरेनिटी है वो भी अफेक्ट होगी, मतलब उसकी टेरिटरी पे अपने प्रेजेंस शो करना, या कोई कहेंगे कि ये वाला एरिया हमें दे दो। तो अगर आपकी इकोनॉमिक स्ट्रेंथ अच्छी है तो आप जो सोवरेनिटी है उसको भी मेंटेन करके रख सकते हो। टेरिटोरियल इंटीग्रिटी मेंटेन करना बहुत मैटर है, ये भी एक कंसिडरेशन है। टेरिटोरियल मतलब जैसे हमारा जो एरिया है वो हमारे तक रहे, कोई उस पर कब्जा ना करे। और फिर नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट के कंटेक्स्ट में हमने फोकस किया कि हम ना किसी भी पावर की तरफ अलाइन नहीं करेंगे, ना हम यूएस, जैसे पहले इनिशियली हम ना यूएस की तरफ गए ना यूएसएसआर की तरफ गए, अब भी हम अपना जो नॉन अलाइनमेंट है वो मेंटेन करके हमने रखा। तो ये चीज़ हमारे नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटजी में भी रिफ्लेक्ट करना चाहिए। कई ग्रुपिंग्स पर हमने फोकस किया है, जैसे member Australia, India, Japan, US, फिर bilateral security discussions, BRICS groupings हैं, इनको कंसिडर करना, ब्राज़ील, रशिया, इंडिया, चाइना। तो देखो एक तरफ जो ग्रुपिंग क्वाड है उसमें वो यूएस लेड है, एक तरफ ग्रुपिंग है चाइना और रशिया, तो दो different poles of power, extreme poles of power, और दोनों का हम हिस्सा हैं। तो इसमें भी हमें अपना नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटजी में हम ये, हमें इस चीज़ को देखना है कि किस तरीके से हम दोनों के बीच में बैलेंस बना के जो है रखते हैं, ये बहुत मैटर रहता है। फिर हमारे जो स्ट्रेटजिक कंसिडर जो कंसिडरेशन है इसमें हमारी मिलिट्री कैपेबिलिटी है, अगर स्थिति ख़राब होती है तो उसको कैसे हम देखते हैं। फिर ट्रांसपेरेंसी मेंटेन करना बहुत इंपॉर्टेंट है, अपनी नेवी की कैपेबिलिटी बढ़ाना बहुत ज़रूरी है, मिलिट्री पूरी तरीके से तैयार है, इस चीज़ को भी हमें देखना पड़ेगा। फिर यहाँ पे क्या है, नेशनल सिक्योरिटी डॉक्यूमेंट डेवलप करना है। तो इससे क्या होगा कि एक मैसेजिंग जाती है, जैसे कि पूरा तो सबको पता रहता है देश के अंदर कि अच्छा ये हम सिक्योरिटी स्ट्रेटजी डेवलप करेंगे, सामने वाले देश को भी पता होता है कि अच्छा इनका ये व्यू पॉइंट है। उसके बाद मिलिट्री कैपेबिलिटीज़ जो है वो हमें शोकेस करना जरूरी, बट ये नहीं कि किसी को डरा धमका के, मतलब ओवर एग्रेशन नहीं, मतलब हमें देखना है कि हम अपनी मिलिट्री कैपेबिलिटी को कर सकें। फिर यहाँ ये भी देखना है कि पब्लिक परसेप्शन मैनेजमेंट बहुत मैटर करता है, क्योंकि आज के समय में सोशल मीडिया के माध्यम से ईजिली कोई भी देश हमारा अगर दुश्मन है तो पब्लिक के परसेप्शन को मैनेज कर सकता है, और वो हमारे लिए बहुत बड़ा चैलेंज है। तो इस चीज़ को भी कंसिडर करना है। फिर चैलेंजेस क्या है, चाइना का इकोनॉमिक स्ट्रेंथ है, ये बहुत है, यहाँ पे ट्रेड डेफिसिट है, ये भी हमारे नेशनल सिक्योरिटी को अफेक्ट कर सकता है। क्योंकि देखो अगर कोई चीज़, अब जैसे आप ये देखो एक एग्जाम्पल देखो कि अगर हम किसी पर निर्भर करते हैं तो मतलब मान लो इलेक्ट्रॉनिक्स इक्विपमेंट हम किसी पे निर्भर करते हैं और वो फिर उन इक्विपमेंट्स कोई देश चाइना ही हमारे लिए बना रहा है और उसमें कुछ ऐसा करे जैसे इसराइल ने किया है हिजबुल्लाह की तरह, तो वो कुछ और करे, डेटा को ले या कुछ और नुकसान पहुंचाए, तो ये नेशनल सिक्योरिटी के लिए भी बहुत सही नहीं है। तो हमें सेल्फ रिलायंट की तरफ जाना पड़ेगा, केयरफुल हमें अपनी जो कूटनीति डेवलप करना पड़ेगा। उसके बाद अपोजिशन के साथ एक मेंटेन करके हमें अपना एक डेमोक्रेटिक स्ट्रेंथ जो है वो शो करने की ज़रूरत है। साथ में फोकस किया गया सोवेनिटी और सिक्योरिटी, मतलब एक तो जो हमें अपनी सोवेनिटी देखनी है और सुरक्षा पे फोकस करना है। लाइक टेरिटोरियल इंटीग्रिटी बहुत मैटर करती है। टेरिटोरियल इंटीग्रिटी का मतलब कि जो एरिया मार्क्ड है कि भाई ये देश भारत है, तो वो पूरा जो आ, हम इंटीग्रिटी है मतलब उस टेरिटरी को हम मेंटेन करें और उसको हम किस तरीके से और प्रोटेक्ट कर सकते हैं, अपनी इकोनॉमिक स्ट्रेंथ कैसे जो है डेवलप कर सकते हैं, ये बहुत मैटर करता है। अपने अलायंस की अगर हम शिफ्टिंग अलायंसेस हैं, मतलब हम डिफरेंट अलायंस का हिस्सा हैं, अब उसके लिए हम अपने इंटरेस्ट को कैसे इंश्योर कर सकते हैं, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट। तो यहाँ पे कहा गया कि जो मल्टी अलाइनमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है और यहाँ पे हमें अलग अलग ग्लोबल पावर्स से बैलेंस करना पड़ेगा। जैसे एक तरफ हम क्वाड का भी हिस्सा और एक तरफ ब्रिक्स का भी हिस्सा, तो दोनों के बीच में बैलेंस करना बहुत ज़रूरी भी है, जो हम फोकस भी कर रहे हैं कि भाई देखो हमारा वैल्यू सिस्टम ये है कि हम ना इसकी तरफ है ना हम उसकी तरफ, हम अपने नेशनल इंटरेस्ट की तरफ हैं और हम मल्टी अलाइनमेंट है, हम सिंगल अलाइनमेंट की तरफ नहीं, हम नॉन अलाइनमेंट की तरफ नहीं, हम मल्टी अलाइनमेंट की तरफ है। हम हम जो है एक जो दोनों एक्सट्रीम पोल्स ऑफ पावर, हम दोनों की तरफ जो है रह के और अपना सिक्योरिटी डायमेंशन पे फोकस हम करेंगे। तो देखो ये सब पॉइंट्स आपको ध्यान में जो है रखना है। अगर थोड़ा मेरी स्पीड तेज़ लग रही हो तो आप पॉज करके दोबारा से सुन सकते हो या आप माइंड मैप है आप रिवाइज कर सकते हो। देखो कंटेंट बहुत ज़्यादा है और आज नेट भी नहीं है तो मुझे सेशन को पहले रिकॉर्ड करना पड़ा और फिर मैंने डाला। और ऐप के अंदर अगर आप जब क्लास देखते हो तो इसी कंटेंट को हम लोग सब्जेक्ट वाइज क्लासीफाई करके जो करंट अफेयर प्लस कोर्स है उसमें आपका रहता है। नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं, श्रीलंका का इलेक्शन है। तो श्रीलंका में अब कौन प्रेसिडेंट बने हैं वो आप नेट पे देख लेना। श्रीलंका के first past the post system जो है वो फॉलो किया जाता है, है ना। तो यहाँ पे थ्री कैंडिडेट्स होते हैं, उसमें वोटिंग की जाती है और उसके तहत जो सबसे ज़्यादा वोट है उनको जिनको मिलता है, लाइक जो भी कैंडिडेट है सिक्योर एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट और more of the overall votes declared the winner. तीन में से अगर कोई भी कैंडिडेट फिफ्टी परसेंट पहले राउंड में नहीं है तो there is a legal provision for run off between the two front runners. For the first time in four decades since the introduction of the current voting system, Sri Lanka could see a second count given uh, the close race between the front runners. तो देखो इस पे एक रूल है कि तीन जो आपके कैंडिडेट्स हैं उनमें लगभग फिफ्टी परसेंट आपके वोट आना नहीं है तो जो दो हैं दो के बीच में होगा इस टाइप से। फिर उसके बाद जिनको फिफ्टी परसेंट उससे ज़्यादा वोट मिलेगा वो प्रेसिडेंट आपके बनते हैं। तो वोट वोटिंग एंड काउंटिंग, तो बहुत सारे पोलिंग स्टेशंस होते हैं वहाँ पे वोट्स जो है किए जाते हैं, फिर जिसको maximum vote more than fifty percent आपके रहेंगे वो आपके इलेक्ट होते हैं। नेक्स्ट टॉपिक आपके देखते हैं, that is gross domestic product. बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है इकोनॉमी का और ये अगर आप देखोगे तो ये भी एक अच्छा टॉपिक आपके लिए फ्रेम होता है। तो यहाँ पे अगर देखा जाए सो जीडीपी का मतलब क्या होता है, मॉनेटरी वैल्यू। किस चीज़ की मॉनेटरी वैल्यू, मतलब आपके देश के अंदर जो भी गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस हो रहे हैं उसका मॉनेटरी वैल्यू क्या है, वो आपका जीडीपी है। एंड आप जीडीपी को कैलकुलेट, अगर मान लो आप सही तरीके से जीडीपी को कैलकुलेट करते हो तो ठीक है, अगर मान लो आप कुछ ऐसे तरीके अपना रहे हो जिससे आपकी जीडीपी ओवर एस्टिमेट हो रहा है तो ठीक पिक्चर हमें नहीं देगा, हमारी पॉलिसी मेकिंग के लिए भी सही नहीं है। तो हमें देखना है कि हम जीडीपी को कैसे, तो उस चीज़ के बारे में कुछ पॉइंट्स हैं इसमें, वो थोड़ा सा देखते हैं। तो इसका बहुत महत्वपूर्ण है हमारे लिए, जैसे वेलफेयर एक्सपेंडिचर को जानना, टैक्स बर्डन कितना है जो है, उसके बाद कैसे हम कैलकुलेट करते हैं। जैसे for example real GDP, real GDP में जब आप कैलकुलेट करते हो तो आप एक बेस ईयर अपनाते हो, उस बेस ईयर के माध्यम से हम जीडीपी को कैलकुलेट करते हैं। मान लो 2011-12 अगर हमारा बेस ईयर है तो उस बेसिस में हम अपने जीडीपी को कैलकुलेट करेंगे। नॉमिनल जीडीपी में प्रेजेंट ईयर को के ध्यान में रख के, जैसे मान लो बेस ईयर के बेसिस में आपका यूनिट हंड्रेड है और नॉमिनल में हंड्रेड एंड ट्वेंटी है, तो आपको पता चलेगा कि अच्छा रियल जीडीपी के टर्म पे हम कितना ग्रो किए हैं, नॉमिनल कैसा है, क्योंकि नॉमिनल में इन्फ्लेशन एस्पेक्ट भी इंक्लूडेड आपका जो है रहता है। तो यहाँ पे अभी बातचीत चल रही है कि ऑनगोइंग सीरीज बेस ईयर 2011-12 है, प्रपोज 2020-21 है, और जो डेटा है उसमें मिनिस्टर ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स का ट्वेंटी जो डेटाबेस है उसका इस्तेमाल है। अब इसको शिफ्ट करने की बात की जा रही है कि जीएसटी का जो डेटा है उसका इस्तेमाल करके जीडीपी का कैलकुलेशन किया जाएगा, तो जीएसटी डेटा का इस्तेमाल किया जाएगा। तो अब ये चीज़ लाइक देखने वाली बात है। प्राइवेट कॉर्पोरेट सेक्टर की बात करें, लगभग 38% ऑफ द जीडीपी में आपका इंक्लूडेड है। अब मिनिस्टर ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर का डेटा, उसमें जो प्राइवेट सेक्टर का कंट्रीब्यूशन हो ज़्यादा आपका रहता है। तो अब ये लगातार डिबेट ये चल रही है कि क्या जो ये शिफ्टिंग है आ, क्या ठीक है कि नहीं, या फिर हमें थोड़ा सा देखना पड़ेगा, इसको थोड़ा पायलट प्रोजेक्ट के रूप में रन करें, देखें किस टाइप का है। तो प्रीवियस जो एस्टिमेशन मेथड है उसकी कुछ लिमिटेशंस हैं, नए सोर्स की तरफ इसलिए हम जा रहे हैं जो मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर का जो डेटा है एंड ये मतलब है ना, तो इसकी तरफ हम जी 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 एस टी के डेटा की तरफ हम जाना चाह रहे हैं। अब इसमें क्या है, significant divergence in growth rate between the series. अगर देखो पहले जो थी और अब है उसमें काफ़ी ज़्यादा आपका जो जीडीपी का नंबर है उसमें चेंजेस आ सकते हैं, तो ओवर एस्टिमेशन की स्थिति बन सकती है, ये भी कहा गया है, है ना। तो और जो डेटा है उसका प्रॉपर स्क्रूटनी करना, ये देखना ज़रूरी है। तो ये थोड़ा सा है, तो ये है ना प्रॉपर स्क्रूटनी भी मैटर आपका करता है। फिर उसके बाद लाइक इसमें एक चीज़ जो आपकी कही गई है, देखिए कुछ डेटा आपका देख सकते हो, तो लाइक फॉर एग्जांपल इसमें कुछ चीज़ें ये कही गई कि पायलट पायलट स्टडीज़ को सामने रखना, मतलब जो जीएसटी डेटा को डेटा सेट को जीडीपी एस्टिमेशन के लिए वैलिडेट करें, मतलब एक बार करके देखना चाहिए, उसके बाद ही लाइक उसको यूज़ करना चाहिए। तो कई चीज़ें हैं इसमें, कुछ टर्म्स है जैसे ग्रॉस वैल्यू एडेड है, compare estimates of gross value added, मतलब कितना वैल्यू एडिशन आपका हुआ है इकोनॉमी के अंदर, कितना जो आपका कैपिटल का फॉर्मेशन हुआ है जो कि एक एसेट के रूप में है, या आप कह सकते हैं मानो इंफ्रास्ट्रक्चर है तो फिक्स्ड कैपिटल फॉर्मेशन कितना आपका, उस पर फोकस करना। तो ये सब कुछ पॉइंट्स है। आपका इकोनॉमी के तेरह लेक्चर पड़े हुए हैं, आप चाहो तो देख सकते हो इसी चैनल के अंदर, यूट्यूब चैनल जो है उसमें, तो ये सब टर्म्स उसमें डिटेल में एक्सप्लेन्ड है। तो यहाँ पे अभी हमें देखना है, इस पर हो सकता है और भी आर्टिकल्स आएँ कि किस तरीके से जो जीएसटी डेटा सेट है उसकी तरफ हम जा रहे हैं, कितना रेलिवेंट है जीडीपी कैलकुलेशन के लिए हम कर रहे हैं, और साथ में बेस ईयर हम चेंज कर रहे हैं। नेक्स्ट आईआर का टॉपिक है वेनेजुएला प्रेसिडेंशियल इलेक्शन। तो अभी निकोलस मडूरो और एडमंड गोंजालेस इनके बीच में इलेक्शन आपका हुआ था, जिसमें निकोलस मडूरो जीते हैं। अब इसमें कई जैसे चाइना और क्यूबा, ईरान, रशिया, वो निकोलस मडूरो को सपोर्ट कर रहे हैं। साथ में युद्ध की जो स्थिति यूक्रेन और रशिया के बीच में और उससे जो ऑयल क्राइसिस की स्थिति बनी है, क्योंकि रशिया भी एक मेजर प्लेयर है, तो उससे वेनेजुएला पर जो सैंक्शन यूएस ने लगा रखा था वो थोड़ा काफ़ी रिलैक्स किया है कि आप एक्सपोर्ट कर सकते हो ऑयल को। इससे वेनेजुएला के इकोनॉमी को भी काफ़ी बूस्ट मिला और वहाँ के जो पहले प्रेसिडेंट थे निकोलस मडुरो, तो उन्होंने कहा कि ठीक है यार हम लोग एक फेयर इलेक्शन कराएंगे, लेकिन अभी उसको अपोज किया जा रहा है, कहा जा रहा है कि आप जीते हो तो ठीक नहीं है। तो यहाँ पे देखो जो निकोलस मडुरो है उनको चाइना, क्यूबा, ईरान, रशिया वो फेवर कर रहे हैं, बाकी को वेस्टर्न कंट्रीज़ जो है वो फेवर कर रहे हैं। तो ये बस थोड़ा सा आइडिया आपको होना चाहिए आईआर के कंटेक्स्ट में। नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं, इस पर आप देखोगे 2024 के मेंस में भी प्रश्न आया और इस टॉपिक को हमने कई बार डिस्कस भी किया है। पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हो, पीडीएफ आपको मिलेगा अलग से Telegram channel, link description box में है। और आज मैंने सेशन को रिकॉर्ड किया है बिकॉज मैं प्रयास करूँगा रिकॉर्ड करके ही मैं अभी आपको डालूँ। और साथ में जो है आप लोग नोट्स तुरंत बनाएं। नोट्स अगर नहीं मतलब बनाने की वैसे ज़रूरत नहीं है आपको, पी पीटी से ये जो पीडीएफ है इसी से आप अपना रिवाइज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, ये सब हिंदू सेशन है, ठीक है, न्यूज़पेपर के अंदर आज के ये आए हुए टॉपिक्स हैं जो मैं आपसे डिस्कस कर रहा हूँ। चलो यहाँ पे देखा जाए हमारे देश के अंदर एग्जीक्यूटिव है, लेजिस्लेचर और जुडिशरी, तीन पिलर्स हैं डेमोक्रेटिक सिस्टम में, तीन पिलर, चौथा पिलर मीडिया को बोलते हैं। तो यहाँ पे जुडिशियल इंडिपेंडेंस बहुत मैटर करता है कि जुडिशरी, क्योंकि देखो जुडिशरी जुडिशरी ये देख क्या बहुत बड़ा एक रोल है कि एक प्रकार से लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव कभी भी जो संविधान में चीज़ें मेंशन है उसको कभी भी सरपास ना करे। तो जुडिशियल इंडिपेंडेंस बहुत मैटर करता है, है। और यहाँ पे ये भी कहा गया है कि देखो एक इंडिपेंडेंस तो है ही, एक कॉन्स्टिट्यूशनल डिसिप्लिनरी भी बहुत डिसिप्लिन भी मैटर। देखो आज के समय में जुडिशरी बहुत ज़्यादा, मतलब आप ये देखो कि हर एक लेवल पे जुडिशरी का इंटरफेरेंस है, अपने हिसाब से जुडिशरी किसी, मतलब आप देखोगे ना कि जो एक रोल जुडिशियल सिस्टम का क्या होता है, जुडिशियल सिस्टम का रोल ये है कि जो भी ये क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम के तहत या जो भी है ना उनको न्याय प्रोवाइड करना टाइमली। अब वैसे केसेस तो आपके पेंडिंग हैं, अब जजेस जो हैं वो पॉलिटिकल सिनारियो में ज़्यादा इन्वॉल्व हो गए हैं, है ना, कि पॉलिटिकल पार्टीज़ के और बहुत सारी जो चीज़ें जो हम किसी और तरीके से कर सकते हैं एग्जीक्यूटिव लेजिस्लेचर के माध्यम से जो चीज़ें की जाती है वो चीज़ें जुडिशरी के द्वारा की जा रही है। तो ये चीज़ क्या है कि हमारे जुडिशरी को का जो रोल है वो कहीं ना कहीं एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेचर के रोल की तरफ लेकर जा रहा है, कहीं ना कहीं उसकी तरफ जो काम एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेचर का वो काम किया जा रहा है। तो इसे हम जुडिशियल ओवररीच भी कहते हैं। और ये चीज़ अभी जैसे इस बार प्रश्न भी पूछा है कि ये कहीं ना कहीं बहुत पावरफुल जुडिशरी को बना रहा है। तो ये जुडिशरी को बहुत पावरफुल बनाना, तो इससे जो जजेस हैं उनका एम्बिशन, अगर वो बहुत एम्बिशियस हैं तो वो एक ना कहीं कहीं ना कहीं जो हमारा एक बैलेंस ऑफ पावर है जो तीनों पिलर्स के बीच में, that will also be affected. तो ज़रूरी क्या है एक जुडिशियल अकाउंटेबिलिटी लेना, इंडिपेंडेंस दोनों के बीच में एक बैलेंस मेंटेन करके रखना है। एग्जीक्यूटिव की बात करें तो लॉ के इंप्लीमेंटेशन के लिए ज़रूरी है, जैसे पी एम सी एम और उनकी एजेंसीज। लेजिस्लेचर है वो आपके parliament, state legislature. Judiciary mainly आपका फंडामेंटल राइट्स हैं, कोई भी अगर लॉ या एग्जीक्यूटिव एक्शन किसी फंडामेंटल राइट्स को ब्रीच करते हैं तो उसके खिलाफ कदम उठाया जा सकता है या उस एक्शन को नल एंड वॉइड डिक्लेयर किया जा सकता है।
ये है। जुडिशियल, जुडिशरी की बात करें तो यहाँ पे कहा गया कि जुडिशरी को act should act according to the constitution. अब इसमें देखो जुडिशरी में बहुत सारे जजमेंट्स है, उसके बेसिस में चीज़ों को इंटरप्रेट करके और कई सारे जो काम हैं लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव के, उन चीज़ों पे जुडिशल जुडिशरी एंटर जो है वो कर रही है। और जुडिशियल क्रिटिसिज्म के लिए जुडिशरी को तैयार होना चाहिए, लिमिटेशन का ध्यान में रखना चाहिए, जो पब्लिक रिस्पॉन्सिबिलिटी है जजेस की वो भी ध्यान में रखना ज़रूरी है, जुडिशियल इंडिपेंडेंस रहे वो बहुत इंपॉर्टेंट भी है, अकाउंटेबिलिटी भी रखना, इंडिपेंडेंस और अकाउंटेबिलिटी का बैलेंस मेंटेन करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपका बन जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ आप थोड़ा सा रीड कर लेना, ये माइंड मैप है इसके माध्यम से। अब इसमें यह भी कहा कि जैसे भारत में जुडिशियल अपॉइंटमेंट प्रोसेस में क्या है, जैसे आपके पास कॉलेजियम है, जैसे वन प्लस मतलब कितने होते हैं एक बार आप चेक करना, मतलब टोटल आपके फोर प्लस वन होते हैं क्या। तो यहाँ पे जैसे आपके चीफ जस्टिस हैं उनके साथ चार जजेस और होंगे, वो नाम सेलेक्ट करते हैं और उसके वो फिर रिकमेंड करते हैं लॉ मिनिस्ट्री को, उसको फिर अप्रूवल मिलता है, फिर वो जजेस अपॉइंट होते हैं। तो जजेस आर अपॉइंटिंग जजेस, ठीक है। यहाँ पे आपको ध्यान में रखना है कि जो जजेस हैं, जजेस आर बेसिकली अपॉइंटिंग जजेस, ये ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है दैट जजेस आर अपॉइंटिंग, जो जजेस हैं, जजेस ही जजेस को आपका अपॉइंट करते हैं। ये हमारे देश के अंदर वी कैन से कि होता है, तो इसको कई बार क्रिटिसाइज़ भी किया जाता है, ये भी कहा जाता है उस चीज़ को काफ़ी अधिक क्रिटिसाइज़ भी आपका कई लेवल पे किया जाता है कि जो, क्योंकि फिर फेवरेटिज़म और नेपोटिज़म और ये सब देखने को मिलता है। तो जजेस का रोल क्या है, कॉन्स्टिट्यूशन को इंटरप्रेट करना। उसके बाद अपॉइंटमेंट की बात करें तो ऑल दो प्रेसिडेंट करते हैं, बट हमारे यहाँ जो है कोलिजियम की अगर बात करें तो ये है। उसके बाद प्रियम्बल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन की बात करें, socialist secular democratic republic, justice, social economic political liberty, equality, fraternity, dignity, ये चीज़ें हाईलाइट करती हैं कि हमारा जो संविधान है वो किस तरीके से है, चीज़ें कैसे रन होना चाहिए, इसको कैसे मेंटेन सस्टेन करना चाहिए, उसमें जुडिशरी का भी रोल है, एक लेजिस्लेचर का भी रोल है, एग्जीक्यूटिव का भी एक महत्वपूर्ण रोल है, तो यह भी बहुत मैटर है। उसके बाद सिलेक्शन जो जजेस का है उसमें क्वालिफिकेशन और कैरेक्टर इवेल्युएशन बहुत मैटर करता है, ये भी है। क्लास रिप्रेजेंटेशन कंसर्न रहता है क्योंकि भाई जजेस हैं तो जजेस के बेटे ही जजेस बने, तो एक क्लास बन जाती है जजेस की, उन्हीं में से सेलेक्ट हो रहे हैं, ये है। कोर्ट की इम्पार्शियलिटी पे भी कई पब्लिक जो परसेप्शन है वो डेवलप होता है कि है ना, जुडिशियल जो डिसीजंस है उसमें क्लास बायसनेस ना दिखे, ये देखना ज़रूरी है, बहुत इंपॉर्टेंट है। और अभी अभी कॉलेजियम सिस्टम है तो इसके कंटेक्स्ट में भी नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन का था, लेकिन जुडिशरी है, जुडिशरी ने कहा कि मतलब उस चीज़ को नल एंड वाइड कर दिया था कि इसमें जो जुडिशरी का इंडिपेंडेंस है that is going to be affected. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि कॉलेजियम को भी अकाउंटेबल करना बहुत मैटर करता है। फिर उसके बाद कुछ चेंजेस जो है सामने रखे थे, प्रपोज चेंजेस रखे गए हैं। So like for example composition जो भी मतलब सिलेक्शन के लिए जो आपके जजेस हैं उस वो जो कमेटी बन रही है, कोलिजियम बन रहा है, उसका कॉम्पोजिशन कैसा हो, अकाउंटेबिलिटी कैसे रखें। उसके बाद जजेस का जो कैरेक्टर है उसको इन्वेस्टिगेट करना बहुत मैटर करता है। इंडिपेंडेंस और इंटीग्रिटी मेंटेन करके रखना, कॉन्स्टिट्यूशनल वैल्यू की तरफ वो पूरा जो संवैधानिक वैल्यूज़ के प्रति इंक्लाइंड हो, ऐसा नहीं कि पॉलिटिकल एम्बिशन जजेस का उस बेसिस में जजमेंट्स आ रहे हैं, तो ये थोड़ा सा देखना है। पॉलिटिकल प्रेशर में दबाव में ना आना, ये भी देखना जरूरी है। पब्लिक पार्टिसिपेशन भी है, मैटर करता है फ्यूचर के अंदर, ट्रांसपेरेंसी मैटर करता है, कॉन्स्टिट्यू है ना, बेटर गवर्नेंस के लिए अगर जरूरत पड़ती है, हम संविधान में कई अमेंडमेंट हमने पहले भी किया, अभी भी जरूरत पड़ी तो हम कर सकते हैं। और इक्वल स्टेटस प्राइम मिनिस्टर को चीफ जस्टिस है के है, ये भी है ना मेंटेन करना। और एक है ना, तो यहाँ पे मतलब कुल मिला के देखना फ्यूचर कंसिडरेशन में जो दूसरे एस्पेक्ट है, इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, उनकी इंडिपेंडेंस मेंटेन करके जो है वो रखना। चलो नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं। जैसे संडे का सेशन के भी कंटेंट आज ही हम लोग कवर करते हैं, मतलब मंडे को ही। पेजर वर्किंग की बात किया जाए, what are pagers? Pagers की बात करें तो communication devices also known as beepers भी इन्हें कहा जाता है। मिड ट्वेंटियथ सेंचुरी में इनका इस्तेमाल है कि पेजर्स का ब्लास्ट हुआ था ना अभी हिजबुल्लाह में, तो इस इसमें आप याद रखना रेडियो सिग्नल्स का यूज़ होता है। इसमें एक तो था वन वे पेजर्स जहाँ पे मैसेज रिसीव होते हैं, है ना, तो यहाँ अलर्ट और बीप, एक टू होता है, टू वे होता है जहाँ पे आते भी हैं मैसेज और जाते भी हैं, दोनों तरीके के होते हैं। एडवांटेज क्या है कि ज़्यादा रिलायबल है mobile phone in certain conditions, energy efficient है, नेटवर्क मतलब कोई इशू है क्योंकि इतना ऐसा इंटरनेट से कोई कनेक्टेड नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे इमरजेंसी सर्विसेज रिमोट लोकेशन में इनका इस्तेमाल किया जाता है, है लेकिन फिर फ़ोन और ये सब आने के बाद इनका यूज़ कम होने लग गया। नेक्स्ट देखते हैं इंडिया का ट्रेड डेफिसिट की बात की गई है, ये इकोनॉमी का एक टॉपिक है। तो एक्सपोर्ट आपका 1.5% से रिड्यूस हुआ है। थोड़ा हो सकता है मैं इस मेरी स्पीड तेज़ हो तो आप पॉज कर सकते हो क्योंकि टॉपिक्स बहुत ज़्यादा है और मुझे सेशन रिकॉर्ड करके डालना है, तो क्योंकि नेट काम नहीं कर रहा है तो इस वजह से मैंने सेशन रिकॉर्ड किया और फिर मैं आपको दे रहा हूँ, ठीक है, इस वजह से थोड़ा सा लेट भी हो गया, बट I will try कि सेशन जल्दी और रिकॉर्ड करके मैं आपको अपलोड कर दूँ। फर्दर इसमें डिक्रीज 9.3% जो है देखने को मिला है। ओवर देखा जाए ट्रेड डेफिसिट, ट्रेड डेफिसिट का मतलब जो आपका मतलब trade deficit in the sense कि आपका एक्सपोर्ट बढ़ रहा है, इंपोर्ट कम हो रहा है, मतलब एक्सपोर्ट इंपोर्ट का जो गैप है वो रिड्यूस हो रहा है। सो इंपोर्ट बिल जो है आपका import bill dollar sixty four point four billion है, ठीक है। डेफिसिट शब्द का मतलब, ट्रेड डेफिसिट का मतलब, मतलब जनरली आप एक्सपोर्ट इंपोर्ट का गैप मानो ऐसा। मर्चेंडाइज मतलब जो गुड्स में जो ट्रेड है डेफिसिट वो आपका 29.7 बिलियन है, ये भी देखने को मिल रहा है। तो इसमें कई फैक्टर्स कहे गए हैं। ऑयल के फैक्टर्स को बोला गया है, ऑयल जो है आ, है ना, इसका एक्सपोर्ट डिक्लाइन हुआ है, ज्वेलरी में डिक्लाइन हुआ है, फार्मास्यूटिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स में डिक्लाइन हुआ है। इंपोर्ट की अगर बात करें तो ओवरऑल जो इंपोर्ट है वो भी आपका इंक्रीज़ हुआ, ओवरऑल इंपोर्ट इंक्रीज़ हुआ है, है, है ना, इंपोर्ट में भी सर्ज हुआ। तो देखो एक तो एक्सपोर्ट आपका इसमें डिक्लाइन हुआ और इंपोर्ट आपका इंक्रीज़ हुआ है।
गोल्ड इंपोर्ट भी देखा जाए उसमें भी इंक्रीज़ हुआ है। तो ये फैक्ट्स मतलब डेटा तो याद नहीं रहेगा बट ट्रेंड आपको ध्यान में थोड़ा सा रखना है। अब की सेक्टर्स जो अभी अफेक्ट हुए हैं जैसे पेट्रोलियम, जेम्स, ज्वेलरी, ये मेजर कंट्रीब्यूशन है ट्रेड डेफिसिट के लिए, क्योंकि इनमें जो एक्सपोर्ट पार्ट है वो आपका अफेक्ट हुआ है। चाइनीज़ इकोनॉमी में भी स्लो डाउन हुआ है तो इससे भी हमारे जो एक्सपोर्ट है वो चीज़ें अफेक्ट आपकी हुई हैं। गोल्ड इंपोर्ट ड्यूटी में रिडक्शन हुआ है तो इसमें लगभग पाँच लाइक सिक्स परसेंट तक लेकर आया गया है, तो इससे भी जो गोल्ड इंपोर्ट है बहुत तेज़ी से बढ़ा है, क्या है ना, बहुत ज़्यादा गोल्ड इंपोर्ट आपका जो है इंक्रीज़ हुआ है। इकोनॉमिक आउटलुक की बात करें तो यहाँ पे आ, ये कहा गया कि जो डेफिसिट है उसको मैनेज किया जा सकता है। इंडिया का जो ग्रोथ रेट है वो ग्लोबल डिमांड को आप कह सकते हैं उसको आउट आउटपेस कर रहा है, मतलब जो डिमांड है हम उसको मीट कर सकते हैं। फॉरेन एक्सचेंज जो रिजर्व है वो भी बहुत हाई हमारा इंक्रीज़ हो रहा है। फ्यूचर में देखा जाए तो इससे आ, जो मतलब ड्यूटी मान लो कट की जाएगी तो इंपोर्ट बिल रिड्यूस होंगे, मतलब जैसे मान लो कोई चीज़ आप इंपोर्ट करते हो उसमें ज़्यादा टैक्स लग रहा है, तो अगर ड्यूटी कट हो गए अलग है ना, तो उससे जो इम्पोर्ट बिल है उसमें भी रिडक्शन देखने को मिलेगी, ये है। बट इससे आपका इम्पोर्ट है वो बढ़ सकता है और ज़्यादा से ज़्यादा हो सकता है। ग्लोबल जो ट्रेड है विश्व में ये faster can grow faster in 2024। Demands जो है आप कह सकते हो रिमेन टिमिड, जो डेवलप्ड मार्केट है वहाँ पे जो डिमांड है वो अभी थोड़ा कम है, तो वो डिमांड जैसे जैसे बढ़ेगी तो हमारा भी ग्रोथ जो है वो आपका बढ़ेगा। और कई जो रिस्क है जैसे कहीं युद्ध हो रहा है, ये सब चीज़ें भी हमारे एक्सपोर्ट और इन सबको अफेक्ट कर सकती है, तो हमें अपने डोमेस्टिक डिमांड को भी देखना है, ऐसा नहीं कि हम सिर्फ इंटरनेशनल डिमांड को कैटर कर रहे हैं, ये भी है। उसके बाद यूएस का जो इलेक्शन है, फिर उसके बाद चाइनीज़ गुड पे जो टैरिफ हाइक है वो भी अफेक्ट करेगा। टैरिफ हाइक का मतलब जो टैक्स इंपोज किए जाना है चाइनीज़ गुड पे। फिर उसके बाद Chinese China diminishing demand for imports and pricing strategy, तो यहाँ पे ये भी है कि देखो China's diminishing demand for imports and pricing strategy, तो ये भी ट्रेड को अफेक्ट कर रहे हैं। जो चाइना का डिमांड की अगर हम बात करें इंपोर्ट के लिए फॉर इंपोर्ट, तो उसमें भी रिड्यूस हो रहा है। तो और साथ में जो लो प्राइजेस हैं, लो ऑयल प्राइजेस हैं आपका on Indian export, impact of low oil prices on Indian export, ये भी है कि जो इंडिया का एक्सपोर्ट है उसमें जो ऑयल प्राइस है, क्योंकि उसमें भी प्राइस आपका रिड्यूस्ड है। जैसे मान लो कि हम ऑयल क्रूड ऑयल ले रहे हैं, उसको कुछ चेंज कर फिर हम एक्सपोर्ट भी करते हैं कुछ, तो ऑलरेडी प्राइस लो है, फिर उसमें प्रोसेस करके फिर फिर हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं, तो ऑलरेडी कोई चीज़ कम प्राइस में तो हम उसमें प्रॉफिटेबिलिटी कैसे इतना ज़्यादा अर्न कर सकें। तो आगे चैलेंज भी है, वन trillion economy in service and good export by twenty thirty, ये हमारा गोल है। उसके बाद देखो कई चीज़ें हैं, जैसे अगर आर्थिक स्लो डाउन आता है ग्लोबल, उसके बाद कई बैरियर्स हैं देशों के बीच में, मतलब कई टैक्स इंपोज हो रहा है, कई नॉन टैरिफ बैरियर्स आ रहे हैं, कई जो इंडस्ट्रियल पॉलिसीज़ हैं पेंडेमिक के बाद, ये भी एक फैक्टर है। जैसे मान लो यूरोपियन यूनियन का कार्बन बॉर्डर एडजस्टमेंट मैकेनिज्म है, तो यूरोपियन यूनियन का ये है, तो इसमें जैसे मान लो हम अपने प्रोडक्शन प्रोसेस में बहुत अधिक कार्बन का एमिशन अगर हमारे उसमें हो रहा है, so there is a high chance कि फिर उस पर काफ़ी सारा टैक्स इंपोज किया जाए यूरोपियन यूनियन के द्वारा by carbon border adjustment mechanism, तो उससे फिर हमारा जो प्रोडक्ट है उसका प्राइस बढ़ जाएगा। तो ये सब चैलेंज जो पॉलिसी लेवल पे चैलेंजेस है मैटर आपके जो है वो कर रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, ये माइंड मैप से आप रिवाइज कर लेना। निपाह वायरस की बात अगर किया जाए तो ओवरव्यू ऑफ निपाह वायरस, तो वायरल जीनोसिस मतलब ये आपके दूसरे जानवर से इंसान में ट्रांसमिट हो सकता है, बैट्स, पिग्स, कॉन्टेमिनेटेड फूड से हो सकता है। पहली बार 1998 में मलेशिया में इसको आइडेंटिफाई किया गया था और ये एनिमल्स और ह्यूमंस दोनों का अफेक्ट आपका कर सकता है। स्पेसिफिक कोई भी एंटीवायरल ट्रीटमेंट अभी अवेलेबल नहीं। एंटीवायरल का मतलब क्योंकि वायरल डिजीज़ है तो जो भी हम इसके एंटीवायरल का मतलब कि आ, जो वायरस के ख़िलाफ़ ट्रीटमेंट काम करता है, तो ऐसा कोई स्पेसिफिक अभी अवेलेबल नहीं है। पब्लिक हेल्थ एजुकेशन, तो पब्लिक हेल्थ एजुकेशन की तरफ फोकस करना, वैक्सीन रिसर्च और ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करना। नेक्स्ट देखते हैं lavas from hotspot and earth mantle. तो मैं थोड़ा सा पहले ये मैप ये आप देख लो, तो ये अगर आप देखोगे तो ये ज़मीन के नीचे का रीजन है और ये हॉटस्पॉट, हॉटस्पॉट एक ऐसा एरिया होता है जैसे ये आपका लावा बन रहा है, ये एक जगह है जैसे है ना, एक तो मतलब एकदम ये पूरा एरिया है, लैंड का ऊपरी हिस्सा है, क्रस्ट है, ये टूट जाता है और यहाँ से आपका लावा बाहर की तरफ निकलता है। तो मतलब ये दो प्लेट्स जहाँ मिल रही हैं वहाँ नहीं है, प्लेट के बीच में ही जो आपके टेक्टोनिक प्लेट है, जैसे मान लो कि आपका जैसे मान लो सपोज करो ये आपकी प्लेट है और यहाँ पे ये एरिया बनता है ऐसे और यहाँ से फिर ये निकलता है जो लावा निकलता है, ऐसे एरिया को हॉटस्पॉट बोलते हैं, we call it as hotspot. जैसे मान लो आप इमेजिन करो एक टेबल है, टेबल के नीचे से छेद करके और एक पाइप लगा दे, तो बीच टेबल से आप करो तो वहाँ से फिर पानी एकदम बीच टेबल से आपने नीचे से ऐसा छेद लगा कर दिया, होल कर दिया और वहाँ से पाइप लगा दिया, तो टेबल के ऊपर पानी आ रहा है। तो कुछ ऐसा ही मतलब नीचे से ये धीरे धीरे प्रेशर बनता है और फिर यहाँ पे ये जो एक स्पेस होती है जहाँ से ये निकलता है लावा, उसे हम हॉटस्पॉट जो है बोलते हैं। तो लावास जो है आ, कहा गया कि हॉटस्पॉट से जैसे हवाई, समोया, आइसलैंड में ये हॉटस्पॉट अवेलेबल हैं और ये विद इन प्लेट्स होते हैं, सिंगल प्लेट्स के अंदर है। कहा गया कि ये जो ओरिजिनेट है from uniform reservoir in earth mantles, uniform reservoir in earth, earth mantle कहाँ पे, जैसा क्रस्ट है, क्रस्ट के नीचे वाली लेयर है अर्थ, उसे हम मेंटल बोलते हैं। और इसमें ये कहा गया कि जो मेंटल है, मेंटल मतलब क्रस्ट के नीचे जो मेंटल है जहाँ पे ये लावा प्रेजेंट है वहाँ पे केमिकल होमोजेनिटी मतलब अक्रॉस अर्थ जो ये लावा का केमिकल कंपोजिशन है वो सेम है, ठीक है। तो ये आपका कहा गया। तो lava acquire chemical flavour before reaching the surface, मतलब जो लावा है उसका केमिकल कंपोजिशन तो सेम है बट धीरे धीरे ऊपर की तरफ जाएगा तो हो सकता है आसपास की जो चीज़ें हैं जहाँ से वो जा रहा है तो उसमें कुछ उसमें एड ऑन हो आपका हो सकता है। तो hotspot lava reveals uniformity in the mantle, मतलब ये कहा गया कि जो मेंटल है, जो क्रस्ट के नीचे जो लेयर है अर्थ की उसे मेंटल बोलते हैं, उसमें यूनिफॉर्म एक समानता है। केमिकल डाइवर्सिटी कैसे इंट्रोड्यूस होती है, केमिकल डाइवर्सिटी जैसे मान लो ऐसा होता है ना कि मान लो एक एग्जांपल सोचो कि आपका जब ग्लेशियर पिघलता है, पानी धीरे धीरे आता है, पानी बहुत साफ़ होता है, जैसे जैसे नीचे की तरफ आएगा इधर उधर की गंदगी उसमें ऐड ऑन होती जाएगी। तो इसमें यही कहा जा रहा है कि जो मेंटल में लावा प्रेजेंट है वो एकदम सेम है, हर जगह सेम है, पर जैसे जैसे वो नीचे से ऊपर की तरफ जाएगा तो उसमें कुछ ना कुछ ऐड ऑन होगा। इस वजह से केमिकल डाइवर्सिटी जो है वो आपकी रहती है। ये चीज़ आपकी हाईलाइट की गई है। नेक्स्ट देखते हैं, ये प्रीलिम्स का टॉपिक है, genetic mechanism of transgenerational phenotypic plasticity in the plants. तो ये क्या है कि ट्रांसजनरेशनल फिनोटिपिक प्लास्टिसिटी, अब ये टर्म आपको याद रखना, अगर आपसे पूछे कि ये टर्म का मतलब क्या होता है, तो इसका मतलब होता है कि देखो अगर एक पौधा है, आसपास का एनवायरनमेंट है, तो जो पौधा है आसपास के एनवायरनमेंट के प्रति अपने आप को अडॉप्ट कैसे करता है। फिनोटिपिक का मतलब होता है जो चीज़ एक्सप्रेस दिखती है, जैसे एक एक प्लांट है उसकी हाइट क्या है, फ्लावर्स कैसे हैं, कलर उसका क्या है, तो वो फिनोटिपिक शब्द हम उसके लिए इस्तेमाल करते हैं। तो फिनोटिपिक प्लास्टिसिटी, प्लास्टिसिटी का मतलब क्या होता है, मतलब इट हैज़ द एबिलिटी, कुछ फ्लेक्सिबिलिटी रहना, चेंज हो जाना, जैसे ना प्लास्टिक होता है तो है ना, तो इस तरीके से ट्रांसजनरेशनल की बात अगर हम करते हैं तो इसका मतलब कि लाइक जनरेशन आफ्टर जनरेशन जो फिनोटिपिक प्लास्टिसिटी है कि वो अपने आप को चेंज कर सकता है कोई प्लांट। तो ये फैक्टर जो प्लांट के अंदर है ये बेसिकली प्लांट को हेल्प करता है एनवायरनमेंट के प्रति अडाप्ट करना। जैसे आसपास का एनवायरनमेंट है उसमें प्लांट की हाइट क्या होगी, पत्तियों की साइज़ क्या होगी, फ्लावर का कलर क्या होगा, इस टाइप से। सो, अभी जैसे एरी, एरी, एरिबे अराबिडोप्सिस थैलियाना, तो इसको इसकी टेस्टिंग की गई है डिफरेंट कंडीशंस पे और फिर इस चीज़ को हाईलाइट आपका किया गया। नेक्स्ट देखते हैं mechanism behind reduction and asymmetry of emu wing bones. तो एमू एमू क्या है, ये बर्ड है, ठीक है। ईमू जो क्या है, इट्स अ बर्ड, और इसमें थोड़ा सा ध्यान रखना, ईमू क्या है, ये बर्ड है, और इसमें कहा गया कि लाइक फॉर एग्जांपल इसमें ये कहा गया कि धीरे धीरे जो ईमू है इसके विंग्स जो है वो लाइक चले गए, है ना, reduction and asymmetry of emu wings bone. तो यहाँ पे मतलब इसमें कुछ चीज़ें हाईलाइट की गई हैं कि लाइक एम्ब्रियोनिक और फीटल मूवमेंट्स, मतलब जो एकदम जब एमू प्रेजेंट था अंदर तो एम्ब्रियोज बनते हैं ना, एम्ब्रियोज मतलब जैसे एम्ब्रियो भी धीरे धीरे मल्टीप्लाई करके फिर उसमें एग में ऐड ऑन होके बड़ा जो फिर बर्थ होता है, फिर बड़ी चिड़िया बनती है। तो एम्ब्रियोनिक और फीटल जो मूवमेंट है ये एक महत्वपूर्ण रोल प्ले करते हैं इनके इवोल्यूशन में, एक इन्होंने बहुत महत्वपूर्ण रोल इन्होंने प्ले किया है। मतलब एम्ब्रियोनिक लेवल में अलग अलग जो नीचे डेवलपमेंट हो रहा है, जैसे जो ईमू मदर ईमू है उसके शरीर के अंदर जो आपके एम्ब्रियोनिक लेवल पे या जब वो छोटा बहुत ही है छोटा ईमू, तो उसमें कुछ जो बदलाव हो रहे हैं वो बेसिकली उसके स्केलेटन, मतलब उसका जो ढांचा है, हड्डियों का ढांचा है बर्ड के, उस चीज़ के शेप को डिटरमाइन करता है। तो ये फैक्टर हाईलाइट की गई है कि क्यों ईमू के विंग की जो बोन्स हैं वो एक समान नहीं होती है। वो जब बन रहा होता है पेट के अंदर, तो उसमें कुछ ऐसा इवोल्यूशन देखने को मिलता है। ठीक है, अभी थोड़ा पेन का वो ख़त्म हो गया तो मैं बोल ही देता हूँ। नेक्स्ट देखते हैं irrational use of antibiotics and its effect on the host cell. तो एंटीबायोटिक्स पे मैंने पहले भी चर्चा कर रखी है, तो चाहो तो आप इसको रीड कर लेना। ठीक है, तो यहाँ पे देख लेते हैं, यहाँ पे आ, ये cyber security, disaster management, border management का जो कोर्स है, तो इसमें सारा कंटेंट मैंने अपलोड किया, पीडीएफ में डालूंगा। अभी इथिक्स का कोर्स आएगा, करंट अफेयर का नया बैच आएगा, ये सब आपके लिए रहेंगे। और current affairs में बहुत सारे प्रश्न हम लोग के आए हैं सेशन से, ठीक है, तो ये मैं सब आपको वीडियो के माध्यम से शो भी करूंगा, आप लोग देखना। इसके अलावा एसे का कोर्स जो चल रहा है जिसमें टोटल फिफ्टी एसे हैं, और उसके बाद टेस्ट सीरीज़ है आपका जिसमें टोटल थर्टी टेस्ट हैं, उसमें सात से आठ सौ पेज में आपको कंटेंट भी दूंगा पढ़ने के लिए, तो PRELIMS TEST SERIES है आपका। इसके लिए आप Saurabh Pandey C S C app जरूर से डाउनलोड करें। और अभी देखो ये कोर्सेज मैं करवा रहा हूँ, cyber security, disaster management, border management का कोर्स है, उसका society, ग्लोबलाइजेशन, रीजनलिज्म, कम्युनलिज्म। देखो इस बार भी कितने सारे प्रश्न हैं इन इस एरिया से ना, society वाले, ग्लोबलाइजेशन वाले लोग पढ़ते कहाँ हैं, इसको ध्यान ही कहाँ देते हैं। सत्तर अस्सी नब्बे नंबर इससे आ जाता है, बहुत अच्छा वेटेज है इसका भी। तो मैं आपको फिर कह रहा हूँ कि लगभग बारह सौ नंबर ऐसे नंबर है जिनका हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमी से कोई लेना देना नहीं है। मेंस की बात की जाए उनकी हम तैयारी नहीं करते, जिसमें ऑप्शनल, इथिक्स और भी पार्ट आते हैं सिलेबस का, जो मैंने कई बार बताया है। तो वो चीज़ें आपको दिसंबर से पहले कवर कर लेनी है। अगर आप नहीं करते हैं तो फिर हम अपने आप बहुत ही बड़े डिसएडवांटेज में जाते हैं। और आ, मैं प्रयास कर रहा हूँ इन चीज़ों को कवर करने का, तो आप लोग ज़रूर से जुड़ें और इसको कर लें। उसके बाद आप ज्वाइन करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखा है, Saurabh Pandey C S C app आप डाउनलोड कर सकते हैं या Saurabh Pandey U P S C dot com website से। आ, ये क्वेश्चन देख लो आज का, what impact anti microbial resistance will have on health infrastructure पे आ, क्या आ, होगा, तो ये आप देख लो। थोड़ा सा ये क्या, जस्ट अ मिनट, कुछ इशू आ रहा है। ठीक है, ये क्वेश्चन मैंने what impact anti will have on health infrastructure, आप नंबर पे कोई डाउट है तो कनेक्ट कर सकते हैं। और Saurabh Pandey UPSC Telegram channel जो है वहाँ पे अपने आंसर सेंड कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Thank you everyone, thank you.